Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको सिक्स सेवन ईयर बेबी के लिए अम्ब्रेला का टॉप बनाना सिखा रहे हैं, जिसमें हमने 1.5 मीटर क्लॉथ लिया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो पीस हमने ले लिए हैं, जिसकी लेंथ 29 इंच है और चौड़ाई इसकी 41 इंच है। फ्रेंड्स, ये जितना भी फैब्रिक हमारा अर्ज़ में है उतना ही हमने इसमें ले लिया है। जो हमारा बच जाएगा वो एक साथ ही बच जाएगा, इसलिए हमने इसमें से काट कर पीस अलग नहीं किए हैं। यहाँ पर शोल्डर इसका 5.5 इंच का लेना है और आर्म होल की लेंथ हमें इसकी 6 इंच लेनी है। ऐसे करते हुए हम इस पर सीधा निशान यहाँ पर लगा लेते हैं। नेक की चौड़ाई हमें इसकी 2.5 इंच लेनी है और लेंथ में हमें इसको 2 इंच लेना है। अब हम इसमें ऐसे करते हुए गोलाई कर लेते हैं। चेस्ट हमें इसकी 8 इंच रखनी है। ऐसे करते हुए हम यहाँ पर निशान लगा लेते हैं। आर्म होल में हम गोलाई कर देते हैं। सीधा निशान हम यहाँ पर लगा लेते हैं। लेंथ हमें इसकी टोटल 23 इंच रखनी है। नेक के पास से हम लेंथ को मापते हैं। सभी जगह से हमें बराबर इसकी लेंथ 23 इंच रखनी है। फ्रेंड्स, अगर आपकी बेबी हाइट में थोड़ी ज़्यादा है तो आप नीचे की साइड से लेंथ इसकी थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। साइड से भी हमें इसको ऐसे ही कटिंग कर लेना है। ये देखिए, यहाँ पर टॉप हमारा ये कटिंग हो गया है और इसमें से एक साथ कपड़ा हमारा बच गया है। दोनों पीस यहाँ पर हम कट गए हैं। एक पीस हमारा अलग कर लेते हैं इसमें से हम। यहाँ पर थ्री इंच का हम नेक कट कर लेते हैं। ये हमने टू एंड फोर इंच की स्ट्रिप ली है। बीच से हम इसको थ्री इंच का कट कर देते हैं और यहाँ पर रखकर इसको हमें लगा लेनी है। ये हमारा फ्रंट पीस है, इसको हम डबल कर लेते हैं और टू इंच इसका नेक का निशान हम लगा लेते हैं। टू इंच हमने लगाया हुआ है। टोटल नेक इसका फोर इंच का हमें रखना है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर दोनों पीस हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। सबसे पहले हम अपना बैक नेक तैयार कर लेते हैं। पट्टी को हमें ऐसे करते हुए सिलाई लगा लेनी है। बीच में इसके हल्का सा कट हमें लगा लेना है। सभी फैब्रिक इसके नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर हमें एक सिलाई लगा लेते हैं। अब इसको अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए हमें सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए, नेक यहाँ पर हमारा कितना प्यारा सा बनकर तैयार हो गया है। अब हम शोल्डर पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम आर्म होल या नेक में पाइपिंग लगाते हैं तो इस साइड से उधड़ती नहीं है। हम ये अंदर की साइड को फोल्ड करने वाली पट्टी लगा रहे हैं। इसको हमें ढीला ढीला छोड़ना है, किसी भी जगह से इसको हमें खींचना नहीं है। ये देखिए पट्टी यहाँ पर हमारी लग गई है, एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कट कर दिया है। अब अंदर की साइड हम इसमें हल्के हल्के से कट लगा लेते हैं। इसको फोल्ड करते हुए हम यहाँ पर किनारे पर एक सिलाई लगा लेते हैं। इस तरीके से आप पट्टी लगाएंगी तो आपकी पट्टी बहुत ज़्यादा फिनिशिंग के साथ लगकर तैयार होगी। ये देखिए यहाँ पर सिलाई हमने लगा ली है। अब अंदर की साइड अगर आपका एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो उसको काट दीजिए और अगर एक्स्ट्रा नहीं है तो इस तरीके से फोल्ड करके इसके ऊपर एक फाइनल सिलाई लगा दीजिए। इसी तरीके से हमें दूसरे आर्म होल में और नेक में अपनी पट्टी लगाकर तैयार कर लेना है। ये देखिए यहाँ पर पट्टी हमारी लग चुकी है। इस साइड में भी हमने ऐसे ही पट्टी को अपने लगा लिया है। नेक में यहाँ पर हमें डिज़ाइन बनाना है तो उसके लिए हमने ये थ्री बो ले ली है। इसको बराबर में से हमें सी लेना है। इसके बाद यहाँ से भी हमें सी लेना है थोड़ा सा। अब इसकी सिलाई हम बीच में कर लेते हैं और साइड से इसके सिलाई लगा देते हैं। इस साइड से भी हमें इसके ऐसे ही सिलाई यहाँ पर लगा देनी है। अब इसके खुले हुए हिस्से में को हम इसको पलट कर सेट कर लेते हैं। कोने किसी भी चीज़ से हम इसके निकाल लेते हैं। सेंटर में हम इसके निशान लगा लेते हैं जिससे हमारी चुन्नटें बिल्कुल बराबर आए। आप हाथ की सुई की मदद से भी इसमें चुन्नटें डाल सकते हैं और मशीन से डाल रहे हैं तो तीन से चार सिलाई बीच का हिस्सा कम करके आपको डालनी है। इसी तरीके से हमने अपनी सभी बो तैयार कर ली हैं। अब ये सामने का जो हमने फ्रंट पर निशान लगा लेना है और नेक से थोड़ी दूरी बनाकर हमें ये बो अपनी लगा लेनी है। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमें बो अपनी लगाकर तैयार कर लेनी है। ये देखिए यहाँ पर बो हमने लगा दी है। अब एक पट्टी हम ले लेते हैं और इसको डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम इसमें सिलाई लगा देते हैं। नीचे की साइड से थोड़ा बो से एक्स्ट्रा हमें इसका फैब्रिक निकाल लेना है। आप देख सकते हैं इसकी कितनी प्यारी सी और सिंपल सी डिज़ाइनिंग बन गई है, जो कि आप आसानी से बना सकते हैं। ये देखिए वो हमारी बनकर डिज़ाइनिंग तैयार हो गया है। यहाँ पर हम बटन लगा लेते हैं। अब नेक में भी हमें आर्म होल की तरह ही पट्टी लगा लेनी है। ये हमने यहाँ पर नेक में भी पट्टी अपनी लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं और साइड में इसके फिटिंग की सिलाई हम लगा देते हैं। दोनों साइड में सेम हमें इतनी ही सिलाई लग रही, लगानी है।
इस साइड से भी हम ऐसे ही सिलाई को लगा देते हैं। अब इसका नीचे का घेरा हम फोल्ड कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये नीचे का घेरा हमें चौड़ाई में ज़्यादा नहीं मोड़ना है क्योंकि ये गोलाई का घेरा हो गया है। अगर हम चौड़ाई में मोड़ेंगे तो इसमें झोल आ जाएगा, इसीलिए इस, हम इसको कम चौड़ाई का मोड़ते हैं और इस पर डबल सिलाई लगाकर इसको तैयार करते हैं। एक सिलाई हमने लगा दी है, एक सिलाई हम किनारे पर लगा रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कितना प्यारा सा हमारा ये टॉप बनकर तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।